श्री राधे। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel में स्वागत है। मैं विजेंद्र आज आपके लिए एक और नई कथा लेके आया हूँ। आज की कथा बड़ी दिव्य है। वैसे तो भगवान की सभी कथा दिव्य होती हैं, लेकिन आज की कथा ईश्वर के द्वैत भेद को मिटाती है। भगवान के एक बड़े भगत थे जिनका नाम था नरहरि। नरहरि सुनार के नाम से इनको जाना जाता है, लेकिन ये भगवान शिव के भगत थे। एक बार की बात है, एक साहूकार नरहरि सुनार के पास गया और कहता है, नरहरि, भगवान विट्ठलनाथ ने मुझे खुश होकर एक बेटा दिया है, इसलिए मैं आज उन्हें एक रतन जड़ित कमर पट्टा चढ़ाने के लिए आया हूँ और पंढरपुर में तुम्हारे सिवा कोई उसे गढ़ नहीं सकता, इसलिए तुम चलो मेरे साथ और भगवान की कमर का नाप ले आओ और जल्दी से उसे तैयार कर दो। साहूकार ने ऐसा नरहरि को कहा, लेकिन नरहरि तो शिव भगत है, बड़ी समस्या हो गई। भगवान विट्ठलनाथ का पट्टा कैसे लेने जाए, क्योंकि इतना बड़ा शिव भगत था कि मंदिर वाली गली से भी जाना पसंद नहीं करता। अगर कभी उस गली से जाना होता तो मुंह मोड़ के जाता था, कहीं मुझे भगवान विट्ठलनाथ के दर्शन ना हो जाए, क्योंकि ये तो मेरे भगवान है ही नहीं, मेरे भगवान तो शिव हैं। इसलिए ये शिव भक्त वैष्णवों के भगवान विट्ठलनाथ से बचता हुआ घूमता रहता था। अब जब नरहरि ने मंदिर में जाने से मना कर दिया तो साहूकार ने सोचा, क्यों ना मैं खुद ही भगवान का नाप लेके आ जाऊं। तो ऐसा करता हूं, मैं मंदिर जाके खुद नाप लेके आता हूं और वो नाप मैं नरहरि को बता दूंगा और नरहरि फिर भगवान के लिए कमर पट्टा तैयार कर देंगे। साहूकार जी गए, भगवान विट्ठलनाथ की कमर का नाप लेके आए और आकर नरहरि को बता दिया। नरहरि ने कमर पट्टा बनाया और कमर पट्टा बनाकर साहूकार को दिया। अब साहूकार उस कमर पट्टे को लेकर जब भगवान के मंदिर में उसे चढ़ाने के लिए गया तो वो छोटा रह गया, भगवान के साइज में सही फिट नहीं आया। अब साहूकार बड़े परेशान। साहूकार ने आकर नरहरि को बताया कि भैया कमर पट्टा तो छोटा बन गया। नरहरि ने कहा कि कोई बात नहीं, मैं इसे ठीक कर देता हूँ। फिर नरहरि ने कमर पट्टा थोड़ा बड़ा बनाया और बड़ा करके सेठ को दिया। अब की बार वो सेठ कमर पट्टा लेकर भगवान के मंदिर में फिर से गया, लेकिन कमाल हो गया, अब की बार भी वो पट्टा भगवान के फिट नहीं आया, वो कमर पट्टा अब ज्यादा बड़ा हो गया। अब तो साहूकार चिंतित हो गया कि भगवान शायद हमसे खुश नहीं है, कभी तो यह कमर पट्टा छोटा रह जाता है कि भगवान के आता ही नहीं है, और कभी इतना बड़ा आता है कि देखने में भद्दा लगता है, करे तो अब क्या करें। चिंतित होकर वो सेठ नरहरि के पास आया और कहता है, भैया भगवान हमसे खुश नहीं है और एक तुम भी जिद पे अड़े हो कि हम वैष्णव के भगवान के दर्शन नहीं करते हैं, लेकिन मेरी दिल की तमन्ना है, क्या भैया तुम एक बार मंदिर में चल सकते हो?
अब नरहरि से जब इतना कहा तो नरहरि ने कहा, हाँ ठीक है सेठ जी, मैं चलूँगा, लेकिन आप मेरी आंखों पे पट्टी बांध दो। मैं आंखों पर पट्टी बांध कर जाऊंगा और भगवान का नाप हाथ से ले लूंगा और उसके बाद कमर पट्टा तैयार कर दूंगा। अब की बार नरहरि सुनार की आंखों पर पट्टी बांधी है, मंदिर में लेकर गए हैं और आंखों पर पट्टी बांधकर जैसे ही उन परम भक्त ने उस मूर्ति को छुआ तो आ हा हा गजब हो गया। उन्होंने उस मूर्ति में भगवान शिव का दर्शन हो रहा है। दस भुज, पंचवदन, भुजंग भूषण, जटाधारी शंकर ईंट पर खड़े मालूम पड़े। उन्होंने सोचा, अरे ये तो मेरे भगवान शिव हैं और मैं अपने आराध्या से बच रहा था, हो सकता मुझसे गलती हो गई हो। फिर दोबारा से भगवान के एक एक अंग को छुआ तो भगवान शिव की प्रतीति होने लगी। अब तो उनसे रहा नहीं गया। उन नरहरि भक्त ने अपनी आंखों की पट्टी हटा दी और जैसे ही पट्टी खोली तो भगवान शिव तो है नहीं, भगवान विट्ठलनाथ हैं, पीताम्बरधारी दर्शन दे रहे हैं। और भगवान विट्ठलनाथ पीताम्बरधारी श्री कृष्ण बांके बिहारी विष्णु जी को देखा तो तुरंत पट्टी आंखों पे दोबारा कर ली। कहते, ओ हो हो, आज तो मुझे भगवान विट्ठलनाथ के दर्शन हो गए, ये क्या पाप हो गया मुझसे। और फिर पट्टी बांध कर जब दोबारा टटोला तो फिर से भगवान शिव की अनुभूति होने लगी। और पट्टी खोलते ही रुक्मणी रमन पांडुरंग ईंट पर खड़े और कटी प्रदेश पर हाथ धरे हुए दिखाई पड़े। अब तो नरहरि रोने लगे, बड़े असमंजस में पड़ गए, प्रभु ये आपकी क्या लीला है, आप भगवान विट्ठलनाथ हो या भगवान शिव हो, मेरी दुविधा दूर करो प्रभु। तब भगवान ने अपनी कृपा कर दी। भगवान की कृपा ऐसी हुई कि उसे ईश्वर में भेद बुद्धि रखने का अच्छा पाठ मिल गया, क्योंकि शिव का तो बड़ा अच्छा भगत था, अनन्य भगत था, जिस कारण से उसे ईश्वर द्वैत का रहस्य समझने में देर नहीं लगी। वो जान गए जो शिव है वो ही विट्ठलनाथ है, वो ही भगवान बांके बिहारी श्री कृष्ण है, वो ही रुक्मणी रमण है, और जो विट्ठलनाथ है वो ही भगवान शिव है, महादेव है, भोलेनाथ है। भगवान दोनों ही हैं, भगवान एक ही है, लेकिन ये हमारी बुद्धि है जो भेद करती है। जब उसके मन का भेद दूर हुआ तो भगवान प्रसन्न हो गए। भेद बुद्धि का नाश करना ही भगवान का लक्ष्य था। अब उसके सिद्ध हो जाने पर, इस भेद बुद्धि के नष्ट हो जाने पर, भक्त की अनन्यता के वशीभूत होकर भगवान ने अपने भक्त की प्रसन्नता के लिए, अपने भक्त की खुशी के लिए अपने सिर पर शिवलिंग धारण कर लिया। तब से पंढरपुर के विट्ठल भगवान के सिर पर आज भी शिवलिंग विराजमान है। तो ये है भगवान की महानता।
जो अपने भक्त के लिए कुछ भी कर जाते हैं। केवल और केवल एक बार भक्त का समर्पण भगवान को चाहिए। इस तरह से भगवान ने नरहरि सुनार पर कृपा की है और एक भक्त के कारण भगवान की कृपा का दर्शन सबको होने लगता है। तो ये थी आज की कथा जो कल्याण पत्रिका में मैंने पढ़ी और सोचा आप सभी तक ये कथा जानी चाहिए, क्योंकि भगवान की कथा सुनने से सारे पाप दूर होते हैं और भगवान से प्रेम बढ़ता है। आज के वीडियो को यही विराम। भगवान की कृपा सब पर हो। जय जय श्री राधे।